आज की वोकेबलरी क्लास में आपका स्वागत है। आज हम एक नए इंग्लिश प्रीफिक्स से बनने वाले शब्दों को सीखेंगे और ये प्रीफिक्स है बायो। बायो का मतलब होता है लाइफ और इससे बनने वाला पहला शब्द है बायोलॉजी। लॉजी लैटिन शब्द लोगस से बना है, जिसका मतलब होता है स्टडी ऑफ। बायोलॉजी का मतलब हो गया स्टडी ऑफ लाइफ। अब इसके दो हिस्से हैं, क्योंकि जो वनस्पतियां हैं, पेड़ पौधे हैं, वो भी लाइफ में ही गिने जाते हैं और जो मूव कर सकते हैं उनको भी लाइफ में माना जाता है। जो जीव जंतु हैं, तो जीव जंतुओं की जो स्टडी होती है उसको कहते हैं zoology, J Z double O L O G Y. और जो वनस्पतियां हैं उनकी स्टडी को कहते हैं बॉटनी। बायो से बनने वाला अगला शब्द है biopsy, B I O P S Y. Biopsy, देखिए इससे पहले के वीडियो में मैंने एक शब्द बताया था आपको, ऑटोप्सी। ऑटोप्सी होता है पोस्टमार्टम। पोस्टमार्टम दो टुकड़ों से मिलकर बना है, पोस्ट और मॉर्टम। पोस्ट का मतलब बाद में और मॉर्टम का मरने के बाद। मरने के बाद जो जांच की जाती है वो पोस्टमार्टम होता है, उसको ऑटोप्सी भी कहते हैं। लेकिन ऑटोप्सी मृत शरीर के ऊपर होती है, उसकी जांच की जाती है। अगर जीवित शरीर का टिश्यू लेकर के उसको जांचा जाए तो उसको बायोप्सी कहते हैं। डॉक्टर एक टेस्ट करते हैं कि कोई सेल है वो कैंसर फैलने वाला तो नहीं है या लोकल है, तो ये पता करने के लिए जो टेस्ट किया जाता है उसको कहते हैं बायोप्सी। अब अगला शब्द है बायोमेट्रिक। बायोमेट्रिक के दो हिस्से हैं, बायो का मतलब लाइफ है और मीटर का मतलब होता है नापना, यानी लाइफ से जो मेजरमेंट किया जाए। बायोमेट्रिक अटेंडेंस होती है, हम अंगूठा लगाते हैं मशीन के ऊपर, उसको बायोमेट्रिक कहते हैं, क्योंकि वो अटेंडेंस जीवित चीज़ से लगती है, इसलिए उसको बायोमेट्रिक कहते हैं। बायोपिक अगला शब्द है। बायोपिक भी के दो हिस्से हैं, बायो का मतलब लाइफ और पिक बना है पिक्चर से, यानी किसी की लाइफ के ऊपर कोई पिक्चर बनाई जाए, अगर किताब लिखी जाए तो वो बायोग्राफी होगी, ग्राफी का मतलब लिखावट, और पिक्चर बनाई जाए तो उसे कहते हैं बायोपिक। कई लोगों पर, जैसे मिल्खा सिंह पर बनी है, जयललिता पर बनी है, वो मैरी कॉम पर बनी है, तो किसी व्यक्ति की लाइफ पर बनने वाली पिक्चर को बायोपिक कहते हैं। अगला शब्द है बायोस्फीयर। स्फीयर का मतलब गोला और बायो का मतलब लाइफ, यानी कि वो सारी जगह दुनिया में जहाँ भी लाइफ पॉसिबल हो उसको बायोस्फीयर कहते हैं। वो समुद्र में हो सकता है, ज़मीन पे हो सकता है, आसमान में हो सकता है, पृथ्वी के अलावा भी कहीं भी जहाँ जीवन की संभावना होगी उस एरिया को बायोस्फीयर कहा जाता है। बायोफ्यूल है इसके बाद, जैसे बायोडीजल है वो जेट्रोफा प्लांट से बनता है, इसी तरह बायोगैस भी बनती है। बायोफ्यूल जो भी फ्यूल है जीवित चीज़ से, यानी जो सब्जियां वगैरह हैं उनके छिलके होते हैं, हरी भरी चीज़ों से, घास से, इनसे जो फ्यूल बनता है उसको कहते हैं biofuel. Biological clock, biological clock क्या होती है, कई बार आपने देखा होगा कि जैसे हमें सुबह फ्लाइट पकड़नी है तो हम सोच के सो जाते हैं कि सुबह तीन बजे मुझे जागना है, तो आप ये देखेंगे अलार्म से पहले ही आपकी आँख खुल जाती है, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर भी एक घड़ी होती है, समय की चेतना होती है, उसको कहते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक। आज का आखिरी शब्द है बायोनिक। बायोनिक एक नई ब्रांच है जिस बायोनिक लिम्स होते हैं, जैसे किसी का हाथ कटा हुआ है या पैर कटा हुआ है तो उसकी जगह ऐसा हाथ या पैर लगा दिया जाता है जो बिल्कुल जीवित हाथ की तरह काम करता है। लगभग नब्बे पचानवे परसेंट वो उसका काम कर लेता है। जैसे जैसे व्यक्ति को आदत पड़ती है वो इसमें एक्सपर्ट होता जाता है, आसानी से इस्तेमाल कर पाता है। ऐसे ऑर्गन्स को, लिम्स को कहते हैं बायोनिक लिम्ब। इस तरह एक दर्जन शब्द आज हमने बायो से बनने वाले सीखे। बायो से और, और बहुत सारे शब्द बनते हैं, जैसे बायोडाइवर्सिटी है, अनेक तरह के जीव जंतु होते हैं उनमें एक, एक इकोसिस्टम के अंदर उसको बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। इसके अलावा बायोथर्मल होता है, बायोफिजिक्स, बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, वो बायो से बनने वाले आपको गूगल पे बहुत सैकड़ों शब्द मिल जाएंगे जो इस ओरिजिन से बनते हैं। मुझे उम्मीद है आज की ये वोकेबलरी क्लास आपके लिए उपयोगी रही होगी। मुझे सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगली बार एक नए वर्ड रूट के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।